हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और आज का वीडियो होने वाला है साइक्लोन के ऊपर। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि आप लोगों को आगे के वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। जैसा कि आप सबने टाइटल में पढ़ लिया होगा कि आज के वीडियो किस बेस पे है, तो आप सबको पता है कि संदीप माहेश्वरी सर के मतलब उसमें सेमिनार में ये मैडम गई थी, इवेंट में गई थी। वहाँ पर उन्होंने इनको समझाया था कि आप, आपके हिसाब से दो घर आपके ठीक हैं, अब आपको आगे अपनी लाइफ जीनी चाहिए, आपको अपनी लाइफ के ऊपर गौर करना चाहिए। तो उन्होंने बहुत अच्छी बात समझाई थी, लेकिन वो भी इनके भेजे में नहीं गई साइक्लोन जी के। और इनका दिमाग इतना ज़्यादा ख़राब है, इतना ज़्यादा ख़राब है, इनको ज़िंदगी जीने से कोई मतलब ही नहीं है। इनको सिर्फ भूख होती है ना, जो एक नीयत इंसान की ख़राब हो जाती है, इनके साथ में वो प्रॉब्लम है। इतने बड़े सेमिनार में जाने के बाद भी आज भी ये वहीं की वहीं खड़ी हैं, इनको आज भी वही चीज़ें फील होती हैं जो इनको शायद नहीं करनी चाहिए या फिर जो ज़रूरी नहीं है अभी इनकी लाइफ में। देखिए, कोई भी इंसान का कभी भी कोई भी इंसान का भरोसा नहीं होता है कि कभी भी भगवान का बुलावा किसी को भी कभी भी आ सकता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जितने भी इंसान के पास ज़िंदगी में जितने भी दिन हैं या जितनी भी उम्र उसकी बाकी है, मुझे ऐसा लगता है कि हमेशा उसको सिर्फ अपनी ज़रूरतों को ही पूरा नहीं करना चाहिए। ज़िंदगी अगर भगवान ने हम लोगों को इंसान की जून में भेजा है तो हमें थोड़ा सा ज़िंदगी को जीना भी चाहिए और जो चीज़ें हमारे पास हैं हमें उसमें भी खुश रहना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हर चीज़ के पीछे भागते रहना चाहिए, पूरी लाइफ हमें सिर्फ स्ट्रगल में निकालनी चाहिए। और यही चीज़ संदीप माहेश्वरी सर ने भी इनको समझाई कि सारी ज़िंदगी आप स्ट्रगल के पीछे या लोन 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 करके अपनी ज़िंदगी मत ख़राब करो। और भगवान ने आपको दो घर दिए हैं और आपने मेहनत भी की है, अगर रोना धोना करके भी चाहे कमाया है, लेकिन आपके पास आज की डेट में दो घर हैं और दो घर आपके एक छोटा बेटा है, तो उस बच्चे के लिए दो घर बहुत इनफ हैं मेरे हिसाब से। और अगर आपके सपने तब भी बहुत बड़े हैं तो एटलीस्ट ज़िंदगी को तो जी लो। सपने पूरे करने के लिए आप एक दो महीने, चार महीने, एक साल रुक कर भी वो चीज़ें कर सकते हो, लेकिन इनको कुछ भी समझ में नहीं आता। हर दूसरे दिन, हर रोज़ रात को इनको सात बजे जो दौरा पड़ता है, उस दौरे के दौरान हम लोगों को नज़र आता है इनकी कम्युनिटी पे सारे इनके दौरे से रिलेटेड जो चीज़ें निकल निकल के आती हैं। आप सभी को पता है कि सात बजे के बाद धड़ाधड़ कम्युनिटी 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 आती है, जिसमें कि हर कम्युनिटी में पैसों से रिलेटेड, लोन से रिलेटेड बातें होती हैं। हर जगह पे इस तरीके की चीज़ें दिखाई जाती है कि मेरे बैंक में इतना पैसा है, मेरे को इतना कर्जा देना है, मेरे को इतनी सैलरी आने वाली है, मुझे इतना पैसा मम्मी का देना है, इतना पैसा पापा का देना है।
इतना हिसाब किताब तो हम अपनी पर्सनल लाइफ में करते हैं जितना ये सोशल मीडिया पे मैडम बैठ के करती हैं। और अगर फिर कोई बोल दे तो इनको लगता है कि पर्सनल बात पे क्यों बोला जा रहा है, इनको ऐसा भी फील हो जाता है। कई सारे इनके सब्सक्राइबर ऐसे बोलते हैं वो उनकी पर्सनल लाइफ है, आप क्यों बोल रहे हो। तो मैं ऐसा सोचती हूँ कि देखिए जो चीज़ें पर्सनल होती हैं उसको पर्सनल ही रखना चाहिए। अभी आप कहाँ की बातें कहाँ लाकर रख देते हो आपको खुद भी समझ में नहीं आता। और इन्होंने बोला कि मैं दूसरी शादी पे एक कहानी बना के बातें कर रही थी, मैं अपनी इमेजिनेशन आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही थी। तो मैं इनकी जो कहानी है उसके ऊपर बोलूँगी कि देखिए कोई भी इंसान के लिए, कोई भी चीज़ के लिए शादी कोई मजाक नहीं होता है। आपने मेहंदी तक लगा ली अपने हाथों में, उसके बाद आप लहंगा तक ले आए अपनी शादी का, चाहे आप पंद्रह सौ का लाए लेकिन वो लहंगा लहंगा शादी वाला ही है, ठीक है। सुहाग की निशानी ही होता है वो लहंगा, वो सिंदूर जो आप मांग में भर के दिखा रहे थे हम लोगों को और फिर उसको मिटाया जा रहा था। मतलब बहुत सारी चीज़ें ये मैडम वो करती है। और हम लोगों के लिए तो मेहंदी भी उस शगुन और उस श्रृंगार का ही एक पार्ट है जो आप मेहंदी अपने हाथों में लगा के आपने अपनी इमेजिनेशन की बकवास कहानी सुनाई थी। इतनी बकवास कहानी तो शायद आप कभी खुद भी नहीं सोच सकते कि आप कितना गंदा कर रहे हो। और मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपके मन में शादी से रिलेटेड कोई भी चीज़ है या आपको लगता है कि आपको अपनी लाइफ में शादी करनी चाहिए, आपकी आ, मतलब ज़रूरी चीज़ है ये शादी, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप दिल खोल के करो, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है। हाँ, सारी दुनिया करती है, दो क्या लोग तो आठ आठ शादी करते हैं, तो मेरे हिसाब से आप लोगों को शादी कर लेनी चाहिए। कम से कम हम लोगों को इतना दुख तो नहीं झेलना पड़ेगा, हमें इतनी फ्रस्ट्रेशन तो नहीं होगी आपके वीडियोस को देखकर। लोगों ने क्या क्या नहीं बोला, लोगों ने क्या क्या नहीं किया, सिर्फ इसके लिए कि मतलब लोग आपको ये सपोर्ट कर रहे थे कि हाँ चल दूसरी शादी होगी, लड़की सुखी रहेगी, आगे इसके लाइफ अच्छी हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। यहाँ तक कि लोगों ने दुआएं तक देनी शुरू कर दी थी आपको। और उन दुआओं के बाद आप ये बता रहे हो कि मैं तो सिर्फ कहानी सुना रही थी, अपने मन की अंदर खिचड़ी बना रही थी और वो आपके साथ परोसे जा रही थी, और अभी आगे भी ये सब करूँगी। तो आपको क्या लगता है आपका चैनल इस कहानियों के बेस पे चलेगा? अगर आपको ऐसा लगता है कि कहानियों के बेस पे चलेगा तो प्लीज़ आप स्टोरी चैनल अपना ओपन कीजिए। और संदीप माहेश्वरी सर के इवेंट में, सेमिनार में जाने के बाद भी अगर आपको तमीज़ और अक्ल नहीं आई तो मेरे हिसाब से उनसे बड़ा तो कोई ऐसा मोटिवेशनल इंसान कोई है ही नहीं दुनिया में जो आपको कोई ढंग की बात भेजे में डाल पाए। क्योंकि उन्होंने आपको अच्छी बात समझाई कि आप मकान की तरफ और ना भागे, तो फिर आप कहानी लेके आ गए मकान की कि मैं मकान बनाऊंगी, तीसरा मकान बनाना है मुझे, जबकि आपका लोन अभी ये भी क्लियर नहीं हुआ और आप हर रोज़ हर दूसरे दिन यही कहानी सुनाते हो, मेरे पे इतना कर्जा है, मेरे पे उतना कर्जा है। अभी यार एक बात सोचो कि वो कर्जा आपने खुद से लिया और आपने खुद से उतारना है, तो आप दुनिया को सुना के दुनिया को क्या प्रूफ करने की कोशिश कर रहे हो कि आपके घर पे जाकर कोई आपके पैसे नहीं भरेगा कि हाँ आपने मकान लिया तो चल हमारे यहाँ कहानी पैसा भरने। और जो कहानी आपने अपने सब्सक्राइबर सर की सुनाई वो भी कोई सब्सक्राइबर सर था ही नहीं, वो इमेजिनेशन थी, और अगर था तो वो वही रिक्शे वाला था जो बाकी चैनल्स ने क्लियर किया इस चीज़ को। तो आपको शर्म आनी चाहिए अपने चैनल के ऊपर, अपने कंटेंट के ऊपर। और उसके बाद बोलते हो कि मैं बहुत पॉजिटिव रहने की कोशिश कर रही हूँ, मैं एक्सरसाइज कर रही हूँ, मैं ये कर रही हूँ, मैं वो कर रही हूँ। अरे यार कोई फ़ायदा नहीं है ये सब चीज़ें करने का, जब आपकी सोच गिरी हुई है, आपकी समझ में कुछ नहीं घुसता है, आपकी बुद्धि में गोबर है, तो फिर ये सारी कहानियाँ करने का, ये सब चीज़ें करने का कोई मतलब नहीं बनता है, कोई सेंस नहीं बनता है, कोई बात नहीं है इस चीज़ों में। जितनी चीज़ें आप हमारे साथ में शेयर कर रहे हो उस सब से आपकी पर्सनालिटी का पता चलता है कि आप रियलिटी में हो क्या, ठीक है। तो आपकी रियलिटी जो है वो यही है। और आपको जो मिनट मिनट में दौरे पड़ते हैं, प्लीज़ उसका इलाज कीजिए, अदरवाइज़ आपके प्रॉब्लम आपको ही होगी, हम लोगों को नहीं होगी। हमें ज़्यादा ज़्यादा क्या होगा, जिस दिन हमारे को भी ऐसा कोई एक पहला दौरा भी पड़ेगा इस तरीके का, हम उस दिन से आपका बॉयकॉट कर देंगे, हम आपको देखना छोड़ देंगे। आपके अंदर वैसा भी ऐसा कुछ है नहीं कि जो हम देखें और सीखें, तो जब कुछ होगा ही नहीं तो हम आपका बॉयकॉट करेंगे और उसके बाद अपना लाइफ में नॉर्मली हो जाएंगे। लेकिन आपके दौरे आपके लिए हानिकारक हैं, आप इस चीज़ को अभी समझ लो तो भी ठीक, आगे फ्यूचर में समझो तो भी ठीक। जो भी आपको करना है आपकी खुद की लाइफ है। और मुझे ऐसा लगता है कि इनको भीख मांगने से अच्छा है कि इनको अपने पे काम करना चाहिए। बहुत भीख मांगते हैं ये डिजिटल भिखारी बन के, ये भी और चिया भी। तो बस मैं इतना ही कहना चाहती थी। संदीप माहेश्वरी सर ने भी मेरे हिसाब से अपना टाइम वेस्ट किया है, अपना एक कीमती जो समय होता है इंसान का वो वेस्ट किया है इनके साथ बिताकर और इनके साथ इनकी कहानी को सुनकर। क्या ही बोलें, उनकी बात भी इनके भेजे में नहीं घुसी। मुझे तो हैरानगी इस बात की है कि इतने बड़े इंसान, इतने बड़े मोटिवेशनल इंसान के पास जाकर भी इनकी बुद्धि में कुछ नहीं घुसा, तो क्या ही बोले। तो यही था आज का वीडियो। उम्मीद करूंगी कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आगे के वीडियोस के अपडेट मिल लेंगे आपको। तो मैं मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।